Hey guys this is Aman and आज हमारे पास एक क्वेश्चन है। बेसिकली यार जो क्वेश्चन है ना, आपके ट्रायंगल चैप्टर में जो आपका फोर्थ एक्सरसाइज है 6.4 इसका क्वेश्चन नंबर थ्री है तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। इन द फिगर 6.44 तो यार बेसिकली आपके क्वेश्चन में यार यही एक फिगर दे रखी है ट्रेपेजियम की A B C and D B C okay जिसकी इसकी बात करें उसके बारे में थोड़ा देखते जाते हैं। A B C and D B C are two triangles on the same base B C अच्छा ए बी सी देखो जरा ए बी सी कहाँ पे ए बी सी हाँ जी एंड DBC DBC यार इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं, इस ट्राइंगल की और इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं और बोल रहे हैं ना कि ये सेम बेस पे लाई करता है सेम बेस बीसी पे लाइज है। आप देख सकते हैं बीसी पे ही बीसी का ही बेसिकली जो बेस है बीसी यानी कि ट्राइंगल ABC के लिए बेस क्या है बीसी है हाँ जी। और जो आपका DBC है उसके लिए भी बेस क्या है बीसी यानी कि दोनों ट्राइंगल के लिए सेम बेस है बीसी ठीक है, बहुत बढ़िया। और बोल रखा है if AD intersect BC क्या बोल रखा है if AD intersect BC at O show that area of triangle ABC uh, divided by area of triangle DBC is equal to AO by DO ऐसा दे रखा है क्वेश्चन में। करेंगे कैसे? देखिए यार आपको इस क्वेश्चन में यार एक चीज़ बेसिकली एक कंस्ट्रक्शन थोड़ा सा करना पड़ेगा, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। मैं क्या कर रहा हूँ ना कंस्ट्रक्शन, एक बात बताओ, एरिया की बात की गई ना, सब जगह एरिया की बात की गई है, तो एरिया निकालने के लिए आपको ट्राइंगल का फॉर्मूला पता होगा कि half into base into height. तो आपके पास बेस तो है लेकिन हाइट नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ ना हाइट मान लेता हूँ, ठीक है। पहले कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। हाइट ऐसे करता हूँ ना मैं जो आपका ट्राइंगल ए बी सी में ना कुछ हाइट में इस तरह ड्रॉ कर लेता हूँ, कुछ इस तरह मैं हाइट को मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये आपका हाइट हो गया, ठीक है। इसका नाम कुछ ई रख देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ए बी सी के लिए हाइट डाल दिया, अब डी बी सी के लिए भी डालना पड़ेगा हाइट, तो हाँ जी, तो चलो यहाँ भी कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं परपेंडिकुलर ऑब्वियसली, ये हमने डाल दिया, इसका कुछ नाम एफ रख लेते हैं, ऑब्वियसली ये आपका 90 होगा और ये भी 90 होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब हम एरिया निकाल सकते हैं, हाँ जी निकाल सकते हैं। तो चलो इसको लेके चलते हैं। हम क्या करेंगे, हम ऐसा करेंगे ना कि एल एच एस लेके चलेंगे और लास्ट में आर एच एस के बराबर दिखा देंगे, तो शो हो जाएगा, हाँ जी हो जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, लिख लेते हैं यहाँ पे क्या, area of triangle A B C, लिख लो A B C divided by क्या है आपका area of triangle D B C, D B C, ठीक है। और यार एरिया कैसे निकालेंगे, ए बी सी जो आपका ट्राइंगल है उसमें क्या half into base into height use कर लेते हैं, चलो यूज करते हैं। हाफ इंटू बेस क्या है बी सी, ठीक है, तो half into base into height क्या है, हाइट यहाँ पे ए ही है, ठीक है, ए ही, बहुत बढ़िया। बस कंस्ट्रक्शन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। डिवाइडेड बाई, अब यार DBC का एरिया लिखो, DBC में भी half into base into height use करते हैं, तो हाफ इंटू बेस क्या हो जाएगा, बेस तो दोनों का सेम है तो BC लिख देते हैं, इंटू हाइट क्या है आपका DF, ठीक है, DF लिख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि BC BC gets cancel here, half half gets cancel here, तो बचा क्या, बचा है आपका ए बाई क्या, ए बाई डी एफ आ गया, ठीक है। बट यार आपको कुछ और लाना था, देखो यहाँ पे आपको लाना था area of triangle A B C divided by area of triangle D B C, उसको बराबर लाना था आपका A O by D O, लेकिन आप क्या ले आए यहाँ पे ए बाई डी एफ लाना था, कुछ ले आए कुछ। तो बेसिकली आपको यार ये शो करने के लिए किसी तरह आपको ये शो करने के लिए फाइनली आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी कि आपका जो ए बाई ए बाई जो डी एफ है, क्या ए बाई डी एफ है ना, उसको आपको बराबर लाना पड़ेगा क्या A O by D O के, तभी तो आप इसको लिख पाओगे यार। मैंने क्या बोला, मैंने बोला जब इन दोनों का मैंने रेशियो निकाला तो ए बाई डी एफ आया, ठीक है, लेकिन लाना तो था A O by D O और आ गया ए बाई डी एफ। तो फाइनली मेरे को ये समझ आ रहा है कि ए बाई डी एफ है ना, ये बराबर होना चाहिए किसी भी तरह A O by D O के। अब ये कैसे बराबर करेंगे, तो थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, ये क्या है आपका ए बाई डी एफ। अच्छा देखिए यहाँ पे ए बाई डी एफ, अच्छा दोनों साइड का रेशियो है ए बाई डी एफ, अच्छा साइड का रेशियो है, ठीक है। ये क्या है A O by D O, अच्छा ये क्या है A O by D O, हाँ जी A O by D O, यार ये भी साइड का रेशियो है। तो एक बात बताओ, थोड़ा ध्यान दो, हम क्या करते हैं ना, इन दोनों ट्राइंगल को अगर हम सिमिलर प्रूफ कर दें तो साइड का रेशियो सेम होता है ना, आपको पता है कभी भी दो ट्राइंगल को अगर आप सिमिलर प्रूफ कर देते हैं तो उनका साइड का रेशियो सेम हो जाता है। तो देखते हैं कि कर पाते हैं कि नहीं। तो चलो हम एक बार हमें बेसिकली ये जैसे ही हम लाएंगे तो हम यहाँ पे पहुंच जाएंगे, ठीक है, ओके। तो हम क्या करते हैं ना, जो ट्राइंगल ए ई ओ, मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि in triangle A E O and triangle D O F लिख लो, क्या लिख लो, D C F, D C O लिख लो यार, सॉरी डी एफ ओ लिख लो, क्या लिख लो, डी एफ ओ, ठीक है। हमने क्या किया, जो ए ई ओ लिया ट्राइंगल और दूसरा कौन सा लिया, डी एफ ओ ले लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमें क्या करना है, बेसिकली इसको सिमिलर प्रूफ करना है, तो चलो करते हैं। एक बात बताओ, ये दो एंगल होगा, ये जो एंगल होगा वो इसके बराबर होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैसे, वर्टिकली ऑपोजिट से, तो चलो लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे, एंगल ए ओ ई, क्या लिखेंगे, एंगल ए ओ ई वो बराबर हो जाएगा किसके, एंगल डी ओ एफ के, क्या लिखेंगे, एंगल डी ओ एफ के बराबर हो जाएगा। और ये क्यों हो जाएगा, तो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, ठीक है, वी ओ ए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमें एक और एंगल को इक्वल दिखाना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि हमने जब कंस्ट्रक्शन किया तो हाइट के लिए किया था ना, तो बेसिकली ये 90 डिग्री होगा, यहाँ भी 90, तो दो दो में जब दोनों में 90 है तो बराबर दिखा सकते हैं। तो कौन सा एंगल 90 है, ए ई ओ, लिखो, क्या लिखोगे, angle A E O is equal to क्या, एंगल डी एफ ओ, हाँ जी एंगल डी एफ ओ लिखोगे, क्या डी एफ ओ लिखोगे, बिल्कुल। और ये दोनों कितना के बराबर है, 90 के बराबर, ठीक है। तो दो एंगल जब आपने इक्वल दिखा दिया तो आपको पता है तीसरा दिखाने की आवश्यकता नहीं है, है नहीं होती है। तो बेसिकली आप जब दो दिखा दिया तो आप सीधा आपका सिमिलर प्रूफ हो गया। अब जैसे ही आपका सिमिलर प्रूफ होगा तो साइड का रेशियो आप इक्वल दिखा सकते हो। तो चलो करते हैं। अब हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, अब हम यहाँ से लिख सकते हैं जो आपका ट्राइंगल ए ई ओ, क्या ए ई ओ वो सिमिलर हो जाएगा किसके, ट्राइंगल डी एफ ओ के, डी एफ ओ के, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ये हो गया, ये हमने सिमिलर प्रूफ कर लिया। अब एक बात बताओ, जैसे ही सिमिलर प्रूफ कर दिया साइड का रेशियो बराबर लिख सकते हैं, तो चलो लिख लेते हैं साइड का रेशियो बराबर। यहाँ पे कर लेते हैं क्या, ए ई बाई क्या हो जाएगा, क्या लिख लेंगे यहाँ से हम, A E by A E by D F, क्या लिखेंगे, A by D F is equal to A by D F is equal to E O by F O, क्या लिखेंगे, E O by F O, E O by F O, ठीक है, is equal to A O, क्या A O by A O by D O लिखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब देखो ये आया क्या है, ये आया क्या है, आप देखो यार, आपको बेसिकली अगर आप ये ले आएंगे, जैसे ही आप ये लाएंगे तो आपका बेसिकली ये वाला जो क्राइटेरिया है ये आपका प्रूव हो जाएगा, हाँ जी हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे क्या आया है, यहाँ दिख रहा है आपको ए बाई डी एफ, हाँ जी सर हमें दिख रहा है ए बाई डी एफ, यहाँ भी ए बाई डी एफ, यहाँ भी ए ओ बाई डी ओ दिख रहा है, हाँ जी sir A O by D O भी दिख रहा है। तो बेसिकली आप इन दोनों को अगर ले लें, बीच वाले की आवश्यकता नहीं है, उसके साइड नहीं देखेंगे, दो को मिल गया। और देखो आपस में दोनों बराबर भी है, आपस में दोनों बराबर ही है। और मैंने क्या बोला कि अगर जैसे ही आप इन दोनों को बराबर आप, अ, प्रूव कर दोगे तो आप क्या कर पाओगे, ए की जगह क्या कर, पर, कर पाओगे आप, ए बाई डी एफ के जगह आप क्या कर पाओगे, ए ओ बाई डी ओ डाल पाओगे। हाँ जी, तो यहाँ से आप क्या लिख पाओगे, बेसिकली आप क्या करोगे, यहाँ से आपको ये बात समझ आ गया होगा कि जो आपका area of triangle A B C है डिवाइडेड बाई जो area of triangle, D B C है, क्या DBC है, वो बराबर किसके था, ए बाई डी एफ के, लेकिन A by D F A O by D O के भी बराबर है। हाँ जी सर बराबर है, तो A O by D O के बराबर है और यही तो हमें दिखाना था। तो हम क्या लिख लेंगे यहाँ से, हेंस प्रूफ्ड। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, काफी आसान सा सवाल था, लेकिन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कंस्ट्रक्शन ध्यान में रखेंगे। हमने क्या किया था यहाँ पे, क्योंकि सेम बेस था ना, तो हमने क्या किया था दोनों के लिए परपेंडिकुलर यानी कि हाइट को, अ, एक तरह से कंस्ट्रक्ट किया था, क्योंकि हम एरिया निकाल पाए उसके लिए, ठीक है। तो हो गया काफ़ी आसानी से, ठीक है। अ, तो मैंने यार और भी क्वेश्चन करा रखे हैं, ठीक है, तो आप उसको भी जाके ज़रूर से देखें, और इवन मैंने फिजिक्स भी करा रखा है, ठीक है, तो आप उसको भी जाके देख सकते हैं। तो तब तक के लिए see you, have a good day, bye bye, take care. पढ़ते रहेंगे, खुश रहेंगे, ठीक है, बाय।